सो गाइस, आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि आप लोग Hdfc bank में loan के लिए कैसे अप्लाई करेंगे और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि loan अप्लाई करते समय किन किन बातों को आप लोग को ध्यान में रख करके अप्लाई करना होगा, जिसकी वजह से आप लोग का loan का एप्लीकेशन रिजेक्ट ना हो। देखिए, मैक्सिमम केस में ऐसा होता है कि हम लोग Hdfc bank में loan के लिए अप्लाई तो कर देते हैं, लेकिन इसके बाद हम लोग के पास कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है Hdfc bank की तरफ से। न ही कोई कॉल आता है, न कोई ईमेल आता है, न कोई मैसेज आता है loan से रिलेटेड। ठीक है, तो ऐसे में हम लोग को ये लगता है कि शायद हम एलिजिबल ना हो, लेकिन अप्लाई करते समय कुछ हम लोग ऐसे मिस्टेक करते हैं जिसकी वजह से हम लोग का जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट कर दिया जाता है Hdfc bank के द्वारा। ठीक है, तो इसी पर बात करने वाले हैं, साथ में अप्लाई करने का जो प्रोसीजर है इसके ऊपर भी बात करेंगे। क्यों और कुछ मेरे भाई लोग जो हैं कि ये जानना चाहते हैं कि भाई ज़ीरो इंटरेस्ट रेट पर Hdfc bank से loan कैसे मिलेगा, तो इसके बारे में आप लोग का भी सवाल का जवाब मिलेगा। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा जिससे आप लोग को सही और सटीक जानकारी मिल सके। तो देखिए, बेसिकली सिंपली आप लोग को HDFC loan लिख करके जब आप सर्च करेंगे तो पर्सनल loan में आप लोग को ये पेज ओपन मिल जाएगा, जहां पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 40 लाख रुपए तक का यहाँ पर आप लोग को loan मिलेगा Hdfc bank की तरफ से, और जो कि get funds in 10 second, 10 second के अंदर में आप लोग को पैसा मिल जाएगा अप्लाई करते ही। ठीक है, आप लोग सोच सकते हो। और जो ईएमआई स्टार्टिंग होगा वो इक्कीस सौ उनचास रुपये के हिसाब से होगा। ठीक है, और साथ में मिनिमम डॉक्यूमेंटेशन है, बहुत ही मतलब कम कागजी कार्रवाई है इसमें, और यहाँ पर अप्लाई करने के जो प्रोसीजर है पूरी तरीके से ऑनलाइन है। तो सिंपली अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करेंगे। जैसे अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड होगा, जहां पर चार स्टेप में आप लोग का यहां पर loan का जो अमाउंट है क्लियर होने वाला है। पहला है कि आप लोग यहाँ पर खुद का जो है आप लोग को डिटेल सेलेक्ट करना होगा कि आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या फिर सैलरीड हैं। देखिए, अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, कोई दुकान चलाते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, तो आप लोग को सेल्फ एम्प्लॉयड पर क्लिक करना होगा। अगर आप लोग सैलरीड एम्प्लॉय हैं तो सैलरीड पर आप लोग को क्लिक करना होगा। अब देखिए, यहीं पर बेसिकली लोग मिस्टेक करते हैं। देखिए, सैलरीड तो मैं मान लीजिए अगर आप लोगों ने अप्लाई कर दिया, सैलरीड हो गया, ठीक है, लेकिन जब आप लोग को यहाँ पर एनुअल इनकम मांगेगा तो आप लोग को अपना एनुअल इनकम तीन लाख साढ़े तीन लाख से ज़्यादा ही देनी है। ठीक है, क्योंकि अगर आप लोग देख लीजिए, अगर आप लोग कम अमाउंट यहाँ पर देंगे, अपना इनकम कम दिखाएंगे उसे, तो बैंक वाला loan देने से आपको कतराएगा। वो ये सोचेगा कि आप पता नहीं इतना कम पैसा आप जो है कि सालाना कमाते हो, मेरा loan चुका पाओगे या फिर नहीं चुका पाओगे। तो इस तरीके से दो राय होते हुए बैंक क्या करता है कि आपका जो loan का एप्लीकेशन है उसे रिजेक्ट कर देता है। ठीक है, तो हमेशा से आप लोग का जो एनुअल इनकम है उसे साढ़े तीन लाख, तीन लाख से ज़्यादा ही रखना है। ठीक है, इसके बाद चलिए मैं यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ तो सेल्फ एम्प्लॉयड पर क्लिक करूँगा। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सेल्फ एम्प्लॉयड, ठीक है, और साथ में सोल प्रोपराइटर है और साथ में पार्टनरशिप विद एलएलसी कंपनी है, तो यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करूँगा। ठीक है, आप लोग देखिए यहाँ पर मिनिमम एकदम डॉक्यूमेंटेशन है, कोई भी बड़ी बात नहीं है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये आप लोग बहुत ही आसानी से इसे कंप्लीट कर पाओगे।
ठीक है, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि सबसे पहले आप लोग का यहाँ पर डिटेल मांगा जाता है और साथ में आप लोग को यहाँ पर चार तीन स्टेप में आप लोग को मिलता है। देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप लोग को आइडेंटिफाई करना रहता है, खुद को पहचान देना रहता है। इसके बाद लोन अमाउंट आप लोग को मिल जाता है, ऑफर मिल जाता है कि कौन कौन से आप लोग को अमाउंट चाहिए। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे एंड पेमेंट आपको रिसीव हो जाएगा। तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर मोबाइल नंबर देना है, ठीक है, मोबाइल नंबर आप लोग को देना है। इसके बाद सिंपली आप लोग को पैन नंबर देना है। इसके बाद सारे के सारे कंसेंट पर आप लोग को यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग को इसे चाहे तो आप लोग रीड कर सकते हैं, अदरवाइज़ मैं यहाँ पर रीड नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर सारे के सारे आप लोग को रीड कर लेना है एक्सेप्ट करके, ठीक है। और ये भी आप लोग को क्लिक कर लेना है। इसके बाद आप लोग को यहाँ पर लोन की एलिजिबिलिटी चेक करेंगे अपने पैन नंबर के माध्यम से। चलिए मैं मोबाइल नंबर दे देता हूँ, इसके बाद पैन नंबर दे देता हूँ। मोबाइल नंबर और पैन नंबर देने के बाद चेक जो है एलिजिबिलिटी पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर पर, जो मोबाइल अभी आप लोगों ने नंबर दिया था। तो यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर यहाँ पर ओटीपी को मैं यहाँ पर सिंपली फिल कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद आइडेंटिफाई your self पर क्लिक करेंगे, ठीक। और इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और आपके सामने ये देखिए थोड़ा सा धीरे धीरे में भी ओपन हो सकता है, क्योंकि देखिए लोडिंग लेता है इसमें, ठीक है। तो आप लोग को थोड़ा सा वेट कर लेना है। इसके बाद आपका जो नाम रहेगा पैन कार्ड में वो नाम आप लोग को यहाँ पर लिख करके आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर बेसिक डिटेल आप लोगों से मांगेगा, जैसे डेट ऑफ बर्थ हो गया, मेल फीमेल हो गया, सेल्फ एम्प्लॉयड हो गया, ठीक है। ये देखिए आप लोगों से एड्रेस में मांगेगा, पिन कोड मांगेगा, सिटी मांगेगा। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। देखिए एक चीज़ और आप लोगों को बता दें कि कुछ मेरे भाई लोग का ये कहना था कि भाई जो है Hdfc bank में zero ब्याज पर loan kaise लें, तो बता दें कि आप लोग को Hdfc bank में zero ब्याज पर loan बिल्कुल नहीं मिलता है, ठीक है। एच डी एफ सी नहीं, किसी भी बैंक में आप लोग को zero ब्याज पर loan नहीं मिलता है। बाद बाकी आप लोग करीबन साढ़े नौ परसेंट से लेकर के चौदह परसेंट के बीच में आप लोग ब्याज ले सकते हो, ठीक है, loan ले सकते हो इस ब्याज पर। तो देखिए आगे का प्रोसेस एकदम बिल्कुल इजी स्टेप है और इजी स्टेप में आप लोग को ये करना है। देखिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, आप लोग ये तो सब सारे तो भर ही लेंगे, एड्रेस भर लेंगे, पिन कोड, सिटी का नाम लिख लेंगे, अपना स्टेट तो लिख लेंगे। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने loan का अमाउंट आएगा, loan का अमाउंट यहाँ पर आएगा। इसके बाद आप लोग को सेलेक्ट करना है कि कितना loan का अमाउंट का आप लोग को ज़रूरत है, वो loan का अमाउंट आप लोग सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। अगर आप लोगों का डिटेल सारा का सारा क्लियर रहा, ठीक है, कोई भी परेशानी अगर नहीं होता है आपके पैन कार्ड के साथ, ठीक है, तो भाई आप लोग का loan कोई नहीं रिस्क होता है, आप लोग को तुरंत ही कॉल बैक होगा जो है कि Hdfc bank की तरफ से, और then आपको loan प्रोवाइड कर दिया जाएगा प्रोसेसिंग फ़ीस के साथ, ठीक है। और रही बात की देखिए अगर आपका पैन कार्ड में सिविल स्कोर अगर काफ़ी ज़्यादा डाउन है तो आप लोग को यहाँ पर loan नहीं मिलेगा। साथ में अगर आप लोग का loan का जो एप्लीकेशन है अगर वो सही से रिसीव नहीं हुआ है तो भी आप लोग को loan नहीं मिलेगा, ठीक है। तो I hope इस वीडियो से आप लोग को काफ़ी चीज़ें जो है जानकारी मिला होगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और हम लोग मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो अपने अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।